Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे navigation की। लास्ट वीडियो में हम बात कर चुके थे कि हेडर किस तरीके से हम मैनेज करते हैं, फर्स्ट हाफ हमने किस तरीके से बनाया और सेकंड कार्ड की बात कर रहे थे। चलिए चलते हैं हमारी कोड फाइल में और देखते हैं कि किस तरीके से हम हमारी हेडर को मैनेज करेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या देखा था कि सबसे पहले हमारे पास था फ्लेक्स कार्ड, जिसके अंदर हमने लेयर तीन बनाई थी और वन और टू लेयर पे हमने चीज़ों को, हमारे दो सेक्शन को सेट किया था। फर्स्ट पे हमने लोगो बना लिया था, सेकंड पे हम बात करने वाले navigation की। तो यहाँ पे हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें navigation को क्रिएट करना है। उसके लिए क्या करना है, हमें हमारे कंपोनेंट में आने के बाद हमारे जो header dot P H P file है उसके अंदर हम क्या करेंगे, navigation को कॉल करेंगे। अब navigation को कॉल करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए कि सबसे पहले navigation होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हमारे कोड फाइल में यहाँ पे हेडर के साथ में हम क्या करते हैं, एक कंपोनेंट बना देते हैं हेडर navigation के नाम का। ये हमारा कंटेनर था, ये फोल्डर आया यहाँ पे हेडर navigation के नाम का, ठीक। अब हेडर navigation में हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हमें navigation dot T S x बनानी होगी। Navigation dot T S x बना के फिर हम उसके आगे चीज़ों को वापस प्रोसेस करेंगे, ठीक है। Navigation dot T S x यहाँ लिखते हैं आर एफ सी, ठीक है। और हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंपोनेंट हमने बना लिया। नाउ अब क्या करते हैं, हेडर फाइल के अंदर आते हैं और यहाँ पे हम हमारे navigation को कॉल करेंगे। ये हमारा navigation है, इसको हमने कॉल कर लिया और हमें क्या मिला, ये हमारे पास ऐड भी हो गया ऊपर टॉप में भी, ठीक है। ये हमारे पास ऑलरेडी यहाँ पे था और ये चीज़ आ गई। तो हम क्या करते हैं, जो हमारे पास navigation था उसको हम ऑन कर लेते हैं, साथ ही हमने इसकी एक डॉट जेसन फाइल भी बनाई है, उसको भी ऐड कर लेते हैं। एक बार पहले देख लेते हैं हमारे पास ब्राउज़र में क्या आया। देखो navigation लिखा हुआ आ गया, जो हमारे पास कंपोनेंट क्रिएट हुआ है। नाउ अब क्या करते हैं हम, चलते हैं वापस हेडर फाइल में हमारी। नाउ यहाँ पे क्या करते हैं हम, हमने फाइल बनाई है ऊपर टॉप पे हेडर Navigation डॉट जेसन की, तो वो हम क्या करते हैं हमारे डेटा के अंदर बनाएंगे, ठीक है। वो हमारे डेटा में होनी चाहिए, और किस में, डेटा में लिखा हुआ है हमने, तो डायरेक्ट यहाँ से हेडर Navigation डॉट जेसन ले लेते हैं और डेटा के अंदर इस फाइल को क्रिएट कर देते हैं, ठीक। नाउ अब क्या करते हैं हम कि यहाँ पे हमारे हेडर का जो जेसन कोड है वो रखेंगे। तो जेसन कोड क्या है, ऑलरेडी बनाया हुआ है, मैं वो जस्ट पुट कर देता हूँ यहाँ पे, जस्ट अ सेकेंड। नहीं देखो ये मैंने पुट कर दिया। नाउ अब क्या है क्या यहाँ पे सबसे पहले लिखा है नो अलाउड पेजेस। यहाँ पे आने वाले टाइम में हम क्या एक फंक्शनैलिटी बनाएंगे जहाँ पे हमें हेडर जो navigation है वो नहीं चाहिए होंगे। तो उसमें क्या लिख दिया स्लग में वो पेजेस के यूआरएल। अभी हमने एक्स वाई जेड और V Z, V Y Z लिख दिया, ठीक है। मेन्यूज़, इसके अंदर दूसरा मेन्यू के अंदर क्या लिया हमने, सारे मेन्यूज़ को बनाया। मेन्यूज़ में क्या किया हमने, आईडी, नेम, यूआरएल, पोजीशन और चाइल्ड ले लिया। चाइल्ड जो है स्टार्टिंग वाला वो नल रखा है, और जिसका भी जोन सा चाइल्ड है, सपोज करो लूडो है, तो लूडो हमारा किसका चाइल्ड है, आर गेम का, तो हमने चाइल्ड वन लिख लिया, यानी इसकी आईडी लिख दी। इस तरीके से हमने सारे बना लिए यहाँ पे, ठीक। नाउ अब क्या करना है हमें, यहाँ पे भी पोजीशन को रहने देते हैं, पोजीशन हम आगे फिक्स करेंगे। सपोज हमें चेंज करनी है पोजीशन, तो हम वन टू थ्री करके ऊपर नीचे करके इसमें जेसन में जस्ट चेंज करके अपने पूरे मेन्यू में चेंज कर लेंगे। क्या करते हैं, सेव करते हैं इसको। नाउ अब चलते हैं हमारे वापस header dot T S X के अंदर, और यहाँ पे navigation को हमने जो बनाया था, यानी हेड Navigation डॉट जो टी एस एक्स बनाई थी, वहाँ पे काम करेंगे। लेकिन वहाँ पे काम करने से पहले हमारे पास यहाँ पे डेटा पास होना चाहिए। तो वो किस तरीके से हम करेंगे डेटा पास, क्या करेंगे, जो हमने डेटा को लिया है, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे एक इशू है। देखो क्या किया हुआ है हमने, यहाँ पे navigation लिया है, तो navigation में अब क्या ले लेंगे हम, जो हमारा डेटा आया था navigation का, उसको क्या करते हैं हम यहाँ पे इस तरीके से प्रॉप्स में ले लेते हैं, ठीक है। ये मेन्यूज़ आ गया। अब मेन्यूज़ में देखो ये एरर देने लग गया, ये टाइप स्क्रिप्ट की एरर है, तो हम इसको धीरे धीरे फिक्स करेंगे। अभी हमने क्या देखा था, यहाँ पे हमने डेटा ले रखा है और इसको हमने navigation में ले लिया। Now save करते हैं इसको। अब क्या होगा, हमारे पास जो navigation जो बनी है टी एस एक्स, इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है अभी। तो वो हम डेटा पास कैसे करेंगे? सबसे पहले उसके लिए क्या करना होगा, मेरे पास क्या है, कोड बना हुआ है, तो टाइम बचाने के लिए मैं उसे पेस्ट कर देता हूँ, फिर हम आगे चलेंगे। कंट्रोल ए कंट्रोल we, ठीक है। नाउ क्या किया, इसको एक बार रहने दीजिए आप दोनों चीज़ों को, एरर आ रही है यहाँ पे। ये हमने सी एस एस फाइल बनाई हमारे navigation को डिज़ाइन करने के लिए। नाउ अब क्या हुआ कि जब हमने हमारे हेडर के अंदर यहाँ पे मेन्यू बनाया था तो हमें इसकी टाइप स्क्रिप्ट की एरर मिली, तो वो रिजॉल्व हो गई। अब क्या हुआ, ये रिजॉल्व कैसे हुई कि जब हम यहाँ पे कंपोनेंट का यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर जितना भी हम डेटा भेज रहे हैं वो हमारा करेक्ट फॉर्म में है कि नहीं है, ये हमें टाइप स्क्रिप्ट एरर दे रहा है कि आपका जो भी कंपोनेंट है उसके अंदर जाके आपके डेटा को फिक्स करो। तो उसके लिए क्या किया हमने, यहाँ पे आके क्या किया, सबसे पहले navigation, अब यहाँ पे react dot F C करके हमने ये बनाया, ठीक है। देखो आप क्या कर सकते हो, चाहो तो इसका भी यूज़ कर सकते हो या फिर आप इस तरीके से भी इस डेटा को यूज़ कर सकते हो, दोनों सेम ही है। ये पुराना मेथड है हमारा कॉल करने का और ये हमारा नया मेथड है, तो हम किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी ये वाला कर ले लेता हूँ ताकि ये भी हमें याद हो सके मेथड। क्या लिखा, navigation colon react dot F C react dot functional component, dot F C का मतलब फंक्शन कंपोनेंट। ये हमारा क्या होता है, प्रॉप्स होता है, जो हम चिल्ड्रन के बाद कॉलन लगा के यहाँ लिखते थे वो यहाँ पे आ गया। क्या किया हमने, ब्रैकेट में चिल्ड्रन और मेन्यूज ले लिया, जो हमारे पास यहाँ हेडर में था मेन्यूज वो हमने यहाँ पे ले लिया, ठीक। नाउ अब क्या किया, इस मेन्यूज में डेटा किस तरीके का आएगा, तो पहले चिल्ड्रन के अंदर हमने क्वेश्चन मार्क लगा के लिया रिएक्ट डॉट रिएक्ट नोड, और मेन्यू के अंदर हमारे पास क्या डेटा है, यहाँ पे आप जेसन में जाओगे तो देखो एरे है तो एरे बना देंगे हम इसको, ठीक। मेन्यू आइटम, ठीक। अब मेन्यू आइटम में हमारे पास क्या क्या चीज़ें हैं, सबसे पहले आईडी है, फिर नंबर है, यूआरएल है, पोजीशन है, चाइल्ड है और चिल्ड्रन है, ठीक। तो चिल्ड्रन में भी क्या हो सकता है हमारे पास, नंबर ऑफ क्या आएंगे, यही चीज़ें आएंगी ऊपर वाली, ठीक। क्या होगा, मेन्यू आइटम हो सकता है एक मेन्यू आइटम के अंदर दूसरा मेन्यू आइटम हो, दूसरे के अंदर तीसरा हो, तो कितने भी हो सकते हैं। तो इसके चिल्ड्रन में हमने क्या ले लिया, ये मेन्यू आइटम ले लिया। सर ध्यान देना, ये वाला चिल्ड्रन जो आप फंक्शनल कंपोनेंट में चिल्ड्रन का यूज़ करते हो वो, और ये वाला चिल्ड्रन ये डिफरेंट है, ये हमारा बनाया हुआ खुद का कस्टम वेरिएबल है चिल्ड्रन, ठीक। तो ये, ये दोनों एक नहीं है, ठीक। नाउ अब क्या किया है, यहाँ पे मेन्यू आइटम ले लिया और इस मेन्यू आइटम को हमने यहाँ पे पास कर दिया, यानी हमारे जो ये चिल्ड्रन के अंदर मेन्यू आइटम आने वाले हैं उनमें सेम डेटा हमें मिलने वाला है, ठीक।
अब क्या किया हमने, ये मेन्यू प्रॉप्स यहाँ पे कॉल करा ली। नाउ अब क्या करते हैं, जब हम यहाँ यूएल बनाते हैं और यहाँ पे मेन्यू को डेटा को लेने आते हैं, मेन्यू के डेटा को, तो हमें क्या पता चलता है कि हमारे पास पहला आर आर में और गेम्स आएगा, उसके बाद लूडो चाइल्ड वन आ जाएगा, यानी हमारे पास इसके भी चाइल्ड होने वाले हैं। तो उसके लिए क्या किया हमने, सबसे पहले क्या करेंगे, मेन्यू हेडर मेन्यू का नाम का एक फंक्शन बनाया जिसके अंदर हमने सारे डेटा को पास कर दिया। यहाँ से जितना भी डेटा आया हमने उसको यहाँ पे पास कर लिया और मेन्यू रूट में ले लेंगे। अब ये हमने बनाया कहाँ, हमने क्या किया, यूटिल्स के अंदर एक फाइल बनाते हैं हम फंक्शन डॉट टी एस, ठीक है। ध्यान देना टी एस और टी एस एक्स में फ़र्क क्या है कि टी एस एक्स में तो आपका जे एस एक्स कोड आ सकता है, लेकिन टी एस के अंदर ओनली फंक्शंस रहेंगे, ठीक है। तो हमने ये बना ली। नाउ देखो ये चीज़ हमने यहाँ पे बना रखी थी, ये कहाँ गया हमारा फंक्शन, हेडर मेन्यू हमने बनाया यहाँ पे हेडर फंक्शन। यहाँ पे फाइल हमने क्या बना रखी है, हेडर फंक्शन के नाम से बना रखी है। तो एक बार देख लेते हैं, थोड़ा सा हैंग हो रहा सिस्टम। हाँ, वहाँ पे हमने क्या बनाई है, header function dot T S X के नाम से फाइल बनाई है। तो अब क्या करते हैं हम, यहाँ पे इस फाइल का नेम चाहो तो आप कुछ भी रख सकते हो, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो यूटिल है इसके अंदर हम क्या कर देते हैं, इसका नाम header function dot T S X T S कर देते हैं, ठीक है। यानी फंक्शन यहाँ पे पूरा बनने वाला है हमारे पास। नाउ अब क्या करते हैं, header function dot T S के अंदर जो कोड है वो मैं वापस पेस्ट कर देता हूँ, पहले से बनाया हुआ कोड है। यहाँ पे इसको सेव कर लेते हैं फाइल को और यहाँ पे कोड पेस्ट कर देते हैं। देखो यहाँ पे किया क्या, यहाँ पे हेडर मेन्यू नाम की चीज़ बनाई। अब आप जितनी बार अलग-अलग मेन्यूज़ को बनाते हो, यानी जितने भी फंक्शन आप बनाते जाओगे और उसके अंदर पैरामीटर को पास करोगे, तो आपको उतनी बार ही टाइप स्क्रिप्ट को यूज़ करना होगा। यहाँ तो क्या करो, आप एक सिंगल फाइल बना के इस वाले फंक्शन को जो कि यहाँ भी यूज़ हुआ हुआ है, ये देखो, इसको उस एक सिंगल फाइल में ले लो और उसके बाद यहाँ पे इंपोर्ट करा लो। तो हम वो आने वाली वीडियो में आगे करने वाले हैं। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे उस जो हमारा टाइप था उसको वापस से रख देते हैं, ठीक है। अब क्या किया, मेन्यूज जो हमारा यहाँ से आ रहा है, ये रहा, ठीक, इसको ले लिया हमने। अब इसके अंदर क्या होगा, मेन्यूज के साथ साथ हमारे पास क्या होगा, पेरेंट आईडी भी होगी, यानी किसका वो जो मेन्यू किसका पेरेंट आ रहा है यहाँ पे, सपोज करो ये देखो, ये हमने एक ये फंक्शन बना रखा है, ठीक है, जिसके अंदर हमने क्या कर रखा है, पेरेंट आईडी भी पास कर रखी है, पेरेंट पास करेंगे, तो इसीलिए हमने क्या किया, यहाँ पे पेरेंट आईडी ले ली, ठीक, जो कि नंबरिंग में होगी, यानी वन टू थ्री, और हमारे जेसन के अंदर ये रही वन टू थ्री फोर, ये लेंगे हम, ठीक है। पेरेंट आईडी ये वाली होगी हमारी, जिससे ये मैच करेगा, पेरेंट आईडी मैच करेगी। अब क्या हुआ कि यहाँ पे इसका जो रिजल्ट होगा, ठीक है, मैं हेडर मेन्यू का जो रिजल्ट हमारे पास रिटर्न में आएगा वो क्या आएगा, एक एरे आएगा, लेकिन वो एरे क्या होगा, वो भी एक मेन्यू आइटम के टाइप, मतलब क्या होगा, ये भी हमें एक रिजल्ट देने वाला है। तो हमने क्या किया, मेन्यू आइटम को एरे बना दिया यहाँ पे। ये वाला जो है ये हमें क्या होगा, ये देखो ये चिल्ड्रन बनाया है, तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि वो हमें भी चिल्ड्रन में क्या दे, रिजल्ट दे। तो रिजल्ट हमारे पास किस फॉर्म में आ रहा है, एरे की फॉर्म में, तो हमने ये वापस लिख दिया, ठीक, यानी एक के अंदर एक फिर उसके अंदर वापस, ठीक, इस तरीके से। तो हमने क्या किया, यहाँ पे रिटर्न किया मेन्यूज डॉट फिल्टर, देखना क्या हो रहा है, मेन्यूज डॉट फिल्टर, सपोज का नाम फर्स्ट वाले में आए, मेन्यू में आए, सबसे पहले मेन्यू हमारा चल रहा है, मेन्यू के अंदर चाइल्ड है, तो मैच किया कि अगर वो नल है तो कुछ नहीं होगा, लेकिन हमने क्या यहाँ मैच कराया है, यहाँ पे चाइल्ड को मैच कराया है उसकी पेरेंट आईडी से, यानी वन आ गई। सपोज करो सेकंड टाइम में जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, तो ये वन है और वन किसकी, इसकी है, तो क्या हो जाएगा, ये ये आगे चलेगा, ठीक है, फिल्टर जो इससे मैच कर रही है, यानी वन से जो जो मैच कर रही है जितनी भी, एक ये मैच कर रही है वन से, एक मैच कर रही है हमारी यहाँ पे, और कौन सी लूडो के अलावा, ये देखो एक ये मैच कर रही है, ठीक है। तो इस तरीके से जो जो वन से मैच करेंगी वो आएंगी, टू से मैच करेंगी तो वो, तो उन सबको अलग कर लिया। अब उसको मैप करके क्या किया इन्होंने, वापस से देखो यहाँ पे ये आया मेन्यू हेडर, इसको वापस से यहाँ रख दिया, यानी सेम को हमने क्या किया, लूप में बना दिया, फंक्शन को लूप में चला दिया। जितनी बार मेन्यू के चाइल्ड अगर मिलते जाएंगे उतनी बार ये चलता जाएगा, और क्या होगा, पेरेंट वाले के अंदर चिल्ड्रन ऐड हो जाएगा, इसका ये वाला चिल्ड्रन, ठीक है, ये वेरिएबल ये है, ठीक, ये ऐड हो जाएगा। तो हमें क्या मिलेगा इन शॉर्ट, वन के अंदर वन वाले मेन्यू मिलेंगे चाइल्ड वाले, टू के अंदर टू के चाइल्ड वाले, थ्री के अंदर थ्री के चाइल्ड वाले, ठीक है, ये रिटर्न हो रहा है। तो ये फंक्शन न्यू बना हुआ है। नाउ अब क्या हुआ, इसके अंदर सपोज करो रूट, मेन्यू रूट के अंदर सारा डेटा आ गया, मेन्यू रूट डॉट मैप, अब यहाँ पे पेरेंट ले लिया, ठीक, यहाँ पे भी इसने चीज़ों को ले लिया। अब क्या बनाया, ये मेन्यू आइटम नाम का एक कंपोनेंट बनाया है इसने, जहाँ पे डेटा रखा हुआ है, जहाँ पे एल आई बन रही है, वहाँ पे हम इसको डालेंगे और इसको हम क्या करेंगे, वहाँ से डेटा को लेके आएंगे। तो हमने मेन्यू आइटम बनाने के लिए क्या किया, जो हमारा ये हेडर बन रहा था, हेडर Navigation, इसी के अंदर हम मेन्यू आइटम भी बनाएंगे। चलिए बनाते लेते हैं एक बार।
क्या गया header navigation file menu item dot T S X बना ली। इसके अंदर डेटा को मैं क्या कर देता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब रीज़न क्यों कि ये हमने अलग से क्यों बनाया, ठीक है। सपोज करो कोई मेन्यू आइटम आ रहा है, उसके ऊपर मैं एच ओवर कर रहा हूँ, ठीक है, तो वो कहाँ पे हो रहा है, क्लाइंट साइड में हो रहा है। एच ओवर जो भी हमको मेन्यू दिखेगा या उसके ऊपर ऊपर हम कोई भी एक्टिविटी करेंगे तो वो क्लाइंट साइड होगा, ठीक है। और हमें पता है Next.js में अगर कोई एप्लीकेशन, कोई अगर चीज़ चल रही है, कोई कंपोनेंट चल रहा है, तो वो यूज़ क्लाइंट का यूज़ करेगी। जो सर्वर वाली होती है उस पर हम यूज़ क्लाइंट का यूज़ नहीं कर रहे, लेकिन जो हमारा क्लाइंट साइड होता है उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले यूज़ क्लाइंट का यूज़ करेंगे। उसका रीज़न अभी बताते हैं। देखिए फिर क्या किया हमने, लिंक से लिंक निकाल लिया Next.js लिंक से। ये हमारे पास क्या आ गए, रिएक्ट आइकन आ गए। अब रिएक्ट आइकन हमारे क्लाइंट साइड चलेंगे, सर्वर साइड नहीं चलने वाले, इसका कोई भी हमें रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, ठीक। फिर हमने हेडर, ये जो डिज़ाइन सी एस एस थी वो लिख दी। फिर देखो ये वापस से मेन्यू आइटम आ गया, फिर से कॉल करना पड़ा क्योंकि सेम चीज़ यहाँ पे आ रही है और हम एक फंक्शन बनाने वाले हैं, ठीक है। अब क्या किया, मेन्यू आइटम प्रॉप्स में क्या होगा कि उसका कोई भी डेटा स्ट्रक्चर हो सकता है और वो मेन्यू आइटम भी हो सकते हैं। जैसे कि सपोज करो नल हुआ तो नल में हमें कुछ नहीं मिलेगा तो वो हमारे यहाँ पे एरर थ्रो करने लग जाएगा, इसीलिए हमने यहाँ पे एनी लिख दिया और एंड इस तरीके से लिख दिया। और मेन्यू आइटम में अब सपोज करो मेन्यू मिल गया तो वो क्या होगा, number, ID, name, URL, position, children, ये सब चीज़ें होंगी उसमें, ठीक। फिर हमने मेन्यू आइटम बनाया, उसी तरीके से बनाया हमने डेटा को, ठीक। अब क्या है, इसके रिटर्न में हमें ये कुछ नहीं देने वाला है, फंक्शन हमें कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा, ये एक एक्चुअल में हमें क्या रिटर्न कर रहा है, जेएसएक्स रिटर्न करने वाला है, ठीक है। यहाँ आए, अब देखो यूज़ क्लाइंट का हमें कैसे पता चला कि यहाँ पे हमने क्या लिया है, use state, use effect, use, हमारे पास जितने भी हुक्स यूज़ करेंगे हम रिएक्ट के, अगर वो हम यूज़ करने वाले हैं या फिर Next.js का यूज़ का हुक यूज़ करने वाले हैं तो वो हमारा क्लाइंट एंड पे ही रन होगा। इसीलिए हमें यहाँ पे ये चीज़ लेनी पड़ी क्योंकि मेन्यू यहाँ पे ओपन और क्लोज होगा और वो हम स्टेट के थ्रू मैनेज करेंगे, इसीलिए हमें ये यहाँ पे इस तरीके से लेना पड़ा, ठीक। अब ये ओपन हो रहा है तो ओपन की क्लास ऐड हो रही है, अगर क्लोज हो रहा है तो क्लोज की क्लास ऐड हो रही है, ठीक। जस्ट एल आई आ गया। अब एल आई में क्या किया, अगर चिल्ड्रन की लेंथ ग्रेटर देन है तो उसका स्टाइल चेंज कर देंगे, ओपन और क्लोज, ठीक है, वो यूज़ किया हुआ है। ये हमने लिंक बनाया जो हमारे मेन्यू के ऊपर लिंक बनेगा, और माउस ऑन एंटर और ओवर के ऊपर हम उसे क्लोज और ओपन करेंगे रखेंगे, ठीक। फिर ये हमने इनर बना दिया, ठीक। तो अब क्या हुआ, जैसे ही हमने आइटम डॉट चिल्ड्रन डॉट ये लिया, अब ये चिल्ड्रन आया, चाइल्ड आया, तो ये चाइल्ड क्या करेगा, फिर एरर थ्रो करने लग जाएगा क्योंकि इसको टाइप इसकी मिलेगी नहीं। यहाँ पे हमारे पास कहीं भी चाइल्ड का कोई टाइप नहीं है, देखो ये चाइल्ड नंबर है, लेकिन जो मैप के अंदर यूज़ हो रहा है।
जो इस कहाँ गया, ये जो चिल्ड्रन बना, इसके अंदर का जो चाइल्ड आ रहा है उसको कहीं भी ये मैनेज नहीं है, तो हमने क्या करना पड़ा, रिएक्ट डॉट की या नल और उससे डिफाइन करेंगे इसको, ठीक है। जो हमारे पास यहाँ पे इस चाइल्ड की आईडी आएगी उसको। मेन्यू आइटम को हमने दोबारा से रिपीट कर दिया जो हमने यहाँ पे बनाया है, इसी को, ये जो हमने बनाया है मेन्यू आइटम्स ये वाला, ठीक है, menu item dot T S X, इसी को हमने रिपीट कर दिया और उसके अंदर चाइल्ड डाल दिया। यानी अगर एक मेन्यू आइटम के अंदर और मेन्यू आइटम हुए तो वो रिपीट होती जाएगी और ये प्रोसेस पूरी चलती रहेगी, ठीक। तो इसको सेव कर देते हैं। Next.js के अंदर हम इसको सेव करते हैं, navigation dot T S X को सेव करते हैं। यहाँ पे एरर थ्रो हो रही है, क्या चीज़ है, parent implicitly has an any type, ठीक, इसको हमें फिक्स करना है, ये हमें एरर देगा। और अभी हमारे पास एरर आ रही है सी एस एस की, तो उसको फिक्स कर देते हैं। देखो क्या किया हमने, यहाँ पे सी एस एस फाइल बना दी है हमारी, header navigation dot module dot C S S. उसके बाद हमारे पास एरर आ रही है रिएक्ट आइकन्स की, तो हम सबसे पहले रिएक्ट आइकन्स इंस्टॉल करेंगे। कैसे, N P M install react icons dash dash save, ये करके, ठीक है, ये सेव हो गया। अब देखो ये हमारे पास एरर चली गई। नाउ अब चलते हैं हमारे यहाँ पे। अब क्या करते हैं, इसको दोबारा से सेव करते हैं फाइल को, देखते हैं कि यहाँ पे क्या है। हमारे पास हेडर फंक्शन की एरर है, टाइप डिक्लेरेशन की, फाइंड नहीं हो रहा उसको मॉड्यूल, ठीक है, और यहाँ पे मेन्यू आइटम की एरर है। तो इसको पहले सॉल्व करते हैं कि ये सॉल्व क्यों नहीं हो रही। आ, दोस्तों ये एरर को सॉल्व करते हैं और वापस आते हैं, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी काफ़ी बड़ी हो चुकी है, तो नेक्स्ट वीडियो में इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए।